नमस्कार दोस्तों, Study4Goals में आप सभी का स्वागत है। यदि आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी में जुड़े हैं तो हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। It's me Ranjit Kumar, you can follow me on Instagram and Twitter. 22 अगस्त 2020 यानी आज फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में झारखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर के साथ ही हाल ही में जारी खेल रत्न पुरस्कार 2020 से जुड़ी वे सभी बातें डिस्कस करेंगे जो जेपीएससी एवं JSSC exam point of view से इंपॉर्टेंट होंगे। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं आज का पहला करंट अफेयर। आज का पहला करंट अफेयर है, झारखंड के किस प्रशिक्षक को खेल अवार्ड 2020 के तहत द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ऑप्शन है फ्रेंड्स संजीव कुमार सिंह, पूर्णिमा महतो, धर्मेंद्र तिवारी और दीपिका कुमारी। तो आपको बता दूं इसका सही आंसर है धर्मेंद्र तिवारी। धर्मेंद्र तिवारी को द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित किया गया है। चलिए फ्रेंड्स, इस संदर्भ में कुछ बातें मैं आपको बता दूं। झारखंड जमशेदपुर के रहने वाले धर्मेंद्र तिवारी झारखंड के तीसरे व्यक्ति हैं जिन्हें द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। कब किया जाएगा? तो 29 अगस्त को खेल दिवस के उपलक्ष्य में इन्हें सम्मानित किया जाएगा। इससे पूर्व बता दूं फ्रेंड्स, संजीव कुमार सिंह को 2007 में द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है तथा पूर्णिमा महतो को 2013 में द्रोणाचार्य पुरस्कार से ही सम्मानित किया गया। और ये तीनों प्लेयर आर्चरी यानी तीरंदाजी के कोच रहे हैं। ठीक है, तो ये इतनी बातें आपको यहाँ से ध्यान रखनी है। फ्रेंड्स, हाल ही में खेल अवार्ड 2020 जारी की गई है। तो खेल अवार्ड 2020 से बनने वाले हर वो प्रश्न को हम डिस्कस करेंगे जो जेपीएससी और जेएसएससी एग्जाम के साथ साथ, अ, सेंट्रल लेवल पे होने वाले एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो हमें जेएसएससी एवं जेपीएससी को टारगेट करना है। तो चलिए कुछ खास बातें मैं आपको बता दूं। खेल अवार्ड 2020 की समिति ने शुक्रवार को क्रिकेटर रोहित शर्मा, महिला पहलवान विनेश फोगाट, महिला हॉकी टीम के कप्तान रानी रामपाल, महिला टेबल टेनिस खिलाड़ी मनिका बत्रा और para athlete, para athlete Mariyappan Thangavelu को 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के मौके पर खेल रत्न अवार्ड से नवाजा जाएगा। यानी पांच व्यक्तियों को, पांच खिलाड़ियों को खेल रत्न पुरस्कार से नवाजा, नवाजा जाएगा। और वे खिलाड़ी कौन है? तो रोहित शर्मा, विनेश फोगाट, रानी रामपाल, मनिका बत्रा और पांचवें हैं मरियप्पन, मरियप्पन थेंगावेलु। तो आपको ये नाम याद रखने और साथ में खेल भी याद रखने फ्रेंड्स। जैसे रोहित शर्मा क्रिकेट से जुड़े, विनेश फोगाट, अ, म-, महिला पहलवान हैं, उसी तरह महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल हैं और टेनिस खिलाड़ी मनिका बत्रा और पैरा एथलीट मरियप्पन थेंगावेलु। तो आपको खिलाड़ी के साथ साथ खेल का भी नाम याद रखना है, तो ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ इसको ध्यान रखिए।
आगे बता दो फ्रेंड्स, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से संबंधित कुछ खास बातें। भारत में खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला यह सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है। इस अवार्ड का शुरुआत या इस पुरस्कार का शुरुआत 1991, 1991 या 1992 में की गई थी और यह पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय हैं हमारे शतरंज के खिलाड़ी विश्वनाथ आनंद। इसके तहत फ्रेंड्स विजेता को 7.5 लाख रुपीस दी जाती है। अच्छा, इस पुरस्कार से संबंधित हाल ही में एक और न्यूज है जिसे हम आ-, आगे डिस्कस करेंगे। आगे बता दो फ्रेंड्स, द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत 1985 में हुई थी, या मैं पिछले वीडियो में बता रखा हूँ। अच्छा, खेल रत्न पुरस्कार के अलावा जितने भी पुरस्कार हैं उनमें विजेता को 5 लाख रुपए का इनाम दिया जाता है। तो आपको बस दो ही याद रखना है, 7.5 लाख एंड 5 लाख। अर्जुन अवार्ड की शुरुआत 1961 में किया गया था फ्रेंड्स और इसके तहत भी 5 लाख पुरस्कार दिया जाता है। ध्यानचंद पुरस्कार का शुरुआत 2002 में किया गया था और इसके तहत भी 5 लाख रुपए का पुरस्कार दिया जाता है। आगे बता दूं, क्रिकेटर रोहित शर्मा खेल रत्न पाने वाले चौथे क्रिकेटर हैं। इससे पूर्व 1997 में सचिन तेंदुलकर, 2007 में महेंद्र सिंह धोनी और 2018 में हमारे वर्तमान कैप्टन विराट कोहली को भी इस पुरस्कार से सम्मानित किया, किया जा चुका है। तो आपको एक और बात ध्यान रखना है, झारखंड के ही महान खिलाड़ी महेंद्र सिंह धोनी को 2007 में, अ, खेल रत्न पुरस्कार दिया गया, तो इसे ध्यान रखिए, यह प्रश्न ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। आज का दूसरा प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में शुरू की गई मिशन प्रतिरक्षक द सेवियर्स का संबंध किस निम्न में से किससे है? तो ऑप्शन है प्लाज्मा डोनेशन से, ब्लड डोनेशन से, फाइलेरिया उन्मूलन से, उपरोक्त तीनों से। तो बता दो फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या है? तो प्लाज्मा डोनेशन से मिशन प्रतिरक्षक द सेवियर्स का संबंध है, तो आपको यह ध्यान रखना है। इस संदर्भ में एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। रांची जिला प्रशासन की पहल पर रिम्स परिसर और पुलिस लाइन में सामूहिक प्लाज्मा दान कार्यक्रम का शुरुआत की गई है। आगे तीसरा प्रश्न है फ्रेंड्स, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में 10 लाख से ज़्यादा आबादी वाले शहरों में झारखंड से अव्वल स्थान पर आने वाला शहर कौन सा है? तो यह इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखिए। रांची है और धनबाद है, जमशेदपुर है और पश्चिमी सिंहभूम, ये सारे ऑप्शन है। तो आपको सही आंसर बताना है, तो बता दो फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या है। रांची स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में 10 लाख से ज़्यादा आबादी वाले शहरों में राज्य में प्रथम स्थान लाया है और देश में इसका क्या रैंक है उस संदर्भ में चलिए देखते हैं। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में 10 लाख से ज़्यादा आबादी वाले शहरों में 30वें स्थान पर रांची तथा 33वें स्थान पर धनबाद रहा है। और पिछले सर्वेक्षण से फ्रेंड्स बहुत अधिक सुधार हुआ है, क्योंकि पिछले सर्वेक्षण में 2019 में रांची 46वें पोजीशन पे था और धनबाद 56वें पोजीशन पे था, तो रांची में 16 अंक आगे आया, तो ये एक अच्छी पहल है। फ्रेंड्स आपको बता दूँ, यदि रांची में गार्बेज डिस्पोजल प्लांट होता तो रांची को 1000 पॉइंट्स अलग से मिलते और रांची देश के टॉप 10 शहरों में आता। तो चलिए हम उम्मीद करते हैं कि नई सरकार गार्बेज डिस्पोजल प्लांट लगाए और अगले सर्वेक्षण में हमारा राज्य, हमारे राज्य की राजधानी रांची टॉप 10 में आए।
स्वच्छता सर्वेक्षण से संबंधित कुछ और भी बातें बता दूं फ्रेंड्स कि 10 लाख आबादी, 10 लाख आबादी या 10 लाख से कम आबादी वाले रैंकिंग में हमारा औद्योगिक राजधानी जमशेदपुर देश में सातवें स्थान पे, हजारीबाग इक्यानवे स्थान पे, मानगो एक सौ आठवें, चास एक सौ बाईसवां, गिरिडीह एक सौ चौंतीसवां और आदित्यपुर एक सौ तैंतालीसवें स्थान पे। तो आपको मेन याद रखना है, क्या याद रखना है? तो जमशेदपुर, जमशेदपुर को सातवां, सातवां रैंक मिला है। अच्छा, ईस्ट जोन में पचास हज़ार से एक लाख आबादी में गुमला शहर को सातवां रैंक मिला है, तो यह भी ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट हो जाता है। सातवां सातवां आपको याद रहेगा, जमशेदपुर और गुमला। इसके अलावा 25 से पचास हज़ार आबादी वाले शहरों में जुगसलाई नौवें, जुगसलाई जो कि पूर्वी सिंहभूम का एक एरिया है, इसे नौवां स्थान मिला, तो इसे ध्यान रखिए। लातेहार को पंद्रहवां स्थान मिला, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको जुगसलाई नौवां स्थान मिला, यह याद रखिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे है आज का चौथा प्रश्न। आयुष्मान भारत योजना के तहत सबसे ज़्यादा राशि क्लेम के मामले में देश में प्रथम स्थान पे कौन सा राज्य है? तो ऑप्शन है झारखंड, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। तो फ्रेंड्स बता दूं, इस योजना के तहत फ्रेंड्स आप पाँच लाख रुपए तक का मेडिकल इंश्योरेंस क्लेम कर सकते हैं, तो इसे आप ध्यान रखिए। झारखंड इस मामले में क्लेम करने के मामले में देश में अव्वल दर्ज, अव्वल स्थान पर रहा है, ठीक है। और फ्रेंड्स आगे मैं आगे के क्वेश्चन बताने से पहले आपको बता दूं कि आपकी तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए Study4Goals टीम ने अपना अपना एक ऑफिशियल नंबर जारी किया है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो आप हमारे दिए गए इस व्हाट्सअप नंबर से आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ सकते हैं और आपको यहाँ पे डेली झारखण्ड करंट अफेयर मिल जाएंगे, daily daily national and international current affair मिल जाएंगे और एवरी मंथ आपको मिनी टेस्ट एंड एक फुल लेंथ टेस्ट भी मिल जाएगा जो ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों होगा। इसके अलावा हमारे चैनल पर आने वाले सारे वीडियोज़ के पीडीएफ या फिर लिंक आपको ससमय हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे मिल जाएंगे, तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़िए। आपको इस ग्रुप से जुड़ने के लिए आपको अपना नाम और आप किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं वह टेक्स्ट करना है, आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए सेपरेट ग्रुप है, तो आप इस नंबर पे टेक्स्ट कीजिए, आपको इस ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। आज का पांचवा प्रश्न है फ्रेंड्स, भारतीय अक्षय ऊर्जा दिवस, इंडियन अक्षय ऊर्जा डे कब मनाया गया? तो ऑप्शन है सात अगस्त, बारह अगस्त, बीस अगस्त और इनमें से कोई नहीं। तो बता दो फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या है, बीस अगस्त। यानी भारतीय अक्षय ऊर्जा दिवस कब मनाया मनाया जाता है? तो बीस अगस्त को, तो ध्यान रखिए फ्रेंड्स। जब डे का बात हो गया तो अगस्त महीने में आने वाले प्रमुख दिवस को मैं आपको बता दे रहा हूँ जो जेएसएससी एवं JPSC exam point of view से इंपॉर्टेंट है और जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन्हें मैं कलर कर दिया हूँ, तो यह भी आप ध्यान रखिए। तो पहला पॉइंट है एक से सात अगस्त के बीच में विश्व स्तनपान सप्ताह मनाया गया और एक अगस्त को ही मुस्लिम महिला अधिकार दिवस भी था और इम्पॉर्टेंट में है तीन अगस्त को विश्व संस्कृत दिवस मनाया जाता है और सात अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया गया, तो यह भी इंपॉर्टेंट है। मेक इन इंडिया के तहत हथकरघा दिवस सही है, इसे याद रखिए। सात तारीख को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस भी मनाया गया।
9 अगस्त very very important friends, JSSC JPSC exam के लिए तो यह तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। झारखंड सरकार ने इस तारीख को एक घोषणा भी की, यानी 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस मनाया जाता है और हमारा झारखंड आदिवासी बहुल क्षेत्र है तो यहाँ पे आदिवासी दिवस का अपना ही महत्व है। फ्रेंड्स, विश्व आदिवासी दिवस पे मैं एक सेपरेट वीडियो बना रखा हूँ जिसमें विश्व आदिवासी दिवस से, हाँ, विश्व आदिवासी दिवस का इतिहास और यहाँ से क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं, ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव दोनों तरह से मैं एक्सप्लेन किया हूँ। तो आप यदि आपने अभी तक इस वीडियो को नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पे विजिट करके इस वीडियो को जरूर देखें, ये वेरी फ्रूटफुल है, इंपॉर्टेंट है, देखना ही चाहिए। चलिए फ्रेंड्स आगे देखते हैं। 10 अगस्त को विश्व शेर दिवस मनाया जाता है। इसके अलावा बता दो फ्रेंड्स, 12 अगस्त को विश्व हाथी दिवस मनाया जाता है। 13 अगस्त को विश्व अंगदान दिवस तथा अंतर्राष्ट्रीय लेफ्ट हैंडर्स डे भी मनाया जाता है। 15 अगस्त को हमारा स्वतंत्रता दिवस था फ्रेंड्स, तो यह तो सिंपल है। 19 अगस्त को विश्व मानवता दिवस मनाया जाता है, यह भी याद रखिए। और 20 अगस्त को, यह इंपॉर्टेंट है, 20 अगस्त को भारतीय अक्षय ऊर्जा दिवस मनाया जाता है। इसके अलावा इस दिन सद्भावना दिवस भी मनाया जाता है क्योंकि यह राजीव हमारे पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी का जन्म दिवस भी है। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। हमारे हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस के अवसर पे 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। और इसी दिन खेल दिवस, खेल दिवस के जितने भी पुरस्कारों के घोषित घोषणा की गई वे इसी दिन दिए जाते हैं, खिलाड़ियों को इसी दिन सम्मानित किया जाता है। छठवां प्रश्न है फ्रेंड्स, इंडियन सुपर लीग के किस टीम से इंग्लिश डिफेंडर पीटर हार्ट हार्टले जुड़ेंगे? तो ऑप्शन है Jamshedpur FC, Chennai FC, Kerala Blaster FC, Goa FC. तो फ्रेंड्स बता दूं इसका सही आंसर है जमशेदपुर एफसी और यह हमारे लिए जेएसएससी एवं जेपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब ध्यान रखिए इस संदर्भ में कुछ और भी बातें मैं पिछले वीडियोज़ में बता चुका हूं, तो यदि आप पिछले वीडियोज़ को नहीं देखें तो आप जाके देखिए, वह भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वहाँ से भी बहुत से प्रश्न बनेंगे। यानी 21 अगस्त के जो करंट अफेयर है उसे देखिए, वहाँ पे भी मैंने बहुत अच्छी अच्छी बातें बता रखी। चलिए आगे हम कुछ एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। हाल ही में जैकी चंद सिंह एवं पिछले एडिशन के golden boot winner Jerry Nerijus Valskis, याद रखिए नाम थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड, नेरीजुस वाल्स्किस भी जमशेदपुर एफसी से जुड़ चुके हैं। तो पिछले जो पिछला सीजन था उसमें इन्होंने गोल्डन बूट विनर रहे थे ये, और ये इससे पूर्व चेन्नई एफसी से जुड़े हुए थे। आगे बता दो फ्रेंड्स, इंडियन सुपर लीग 2020-21 का आयोजन 21 नवंबर 2020 से 21 मार्च 2021 के बीच में गोवा में आयोजित किया जाएगा और यह मैच बिना श्रोता की यानी बिना दर्शक का खेला जाएगा। इसका प्रसारण आप टीवी पे देख सकते हैं, तो ध्यान रखना है, इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। आगे बता दो फ्रेंड्स, आईएसएल यानी इंडियन सुपर लीग की शुरुआत 2013 में हुई। वर्तमान में कुल 10 टीमें इसमें भाग लेती हैं और इसका स्पॉन्सरशिप हीरो मोटर कॉर्प के पास है, तो यह भी आपको ध्यान रखना है कि इसका स्पॉन्सरशिप कौन है। और हाल ही में आईपीएल हुआ, आईपीएल का नीलामी हुआ है, तो आईपीएल का, का स्पॉन्सरशिप किसे मिला है? तो आप याद रखिए ड्रीम इलेवन, आप सबों ने क्वेश्चन ऑफ द डे में उसका आंसर किया था। सातवां प्रश्न है फ्रेंड्स, झारखंड कैडर के किस आईएएस अधिकारी को चुनाव आयुक्त बनाया गया? ऑप्शन है राजीव कुमार, राजीव गौबा, सुखदेव सिंह, सुधीर कुमार। तो बता दो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है उन्नीस सौ चौरासी बैच के आईएएस अधिकारी, झारखंड कैडर के आईएएस अधिकारी राजीव कुमार को चुनाव आयुक्त बनाया गया। चलिए कुछ एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं फ्रेंड्स। अशोक लवासा जो जल्द ही एशियाई विकास बैंक के उपाध्यक्ष के पद संभालेंगे, के इस्तीफा के बाद इन्हें इस पद के लिए नियुक्त किया गया। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए हर दिन मैं आपसे एक क्वेश्चन ऑफ द डे पूछता हूँ। तो हमने पिछले वीडियो में भी आपसे एक क्वेश्चन ऑफ द डे पूछ रखा था, तो उसका आंसर आप सबों ने इन डिटेल में बहुत अच्छा एक्सप्लेनेशन के साथ दिया है। वेरी नाइस। इसी तरह आप आंसर किया कीजिए, इससे आपका भी बेनिफिट है और हमारा भी मनोबल बढ़ता है। हम मोटिवेट होते हैं कि आप तक अच्छ-, ज़्यादा अच्छे से अच्छे कंटेंट ला सकें। तो प्लीज़ आप कंटेंट कमेंट बॉक्स में कमेंट में आंसर लिखा कीजिए और इन डिटेल में लिखा कीजिए। तो प्रश्न था फ्रेंड, कौन सा शहर झारखंड की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में जाना जाता है? तो इसका सही आंसर आप सबों ने सही दिया, देवघर को झारखंड की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा हमने बहुत सी बातें पूछ रखी थी, आप सबने उसका भी आंसर लिखा है। तो आप सबों में से कुछ वैसे नामों को मैं यहाँ लाया हूँ जो सारे आंसर में बेस्ट एक्सप्लेनेशन दे रखे हैं। तो पहले हैं मसरूल आलम जी, वेरी नाइस, बहुत अच्छा एक्सप्लेन किए, इनका कमेंट को मैं इस वीडियो में सम्मिलित किया हूँ। सहदेव कुमार, प्रिया कुमारी और मनीष कुमार, ये वे लोग हैं जिन्होंने इन बेहतरीन वे में एक्सप्लेनेशन लिखा है। चलिए, ये एमडी मसरूल आलम का आंसर है। देखिए कितने अच्छे से इन्होंने एक्सप्लेन किया, इसी तरह लिखिए, इससे आपका रिवीजन हो जाता है। Cultural capital of Jharkhand Deoghar को कहा जाता है। Industrial capital of Jharkhand Jamshedpur को कहा जाता है। को कैपिटल या उपराजधानी किसे कहा जाता है? तो दुमका है झारखंड का। कोडरमा को झारखंड की अभ्रक राजधानी और देश के भी अभ्रक राजधानी के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा इन्होंने बताया कोडरमा से प्राप्त रूबी अभ्रक पूरे वर्ल्ड में फेमस है। कोडरमा का झुमरी तिलैया का खान अभ्रक के लिए वर्ल्ड फेमस है। तो इतनी बातें आपको कमेंट बॉक्स से सीखने को मिल जाती है। तो आप जब वीडियो में देखें, अगर इवनिंग में देख रहे हैं तो एक बार कमेंट बॉक्स में विजिट कर लिया कीजिए, क्योंकि बहुत सी बातें यहाँ वैसे लिखी होती है जो आपको किताबों में भी नहीं मिलेगा। तो अच्छा है, फास्टली आपका रिवीजन हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हर दिन की तरह आज भी आपके लिए क्वेश्चन ऑफ द डे है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है और इन डिटेल में करना है। तो प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद चुनाव आयोग से संबंधित है? ऑप्शन है अनुच्छेद 124, अनुच्छेद 224, अनुच्छेद 324 और अनुच्छेद 424। तो आपको इसका आंसर करना है। इसके अलावे आप जैसे में, हम्म, विधानसभा या विधान परिषद, इन सब से जुड़े जुड़े जो भी आर्टिकल हैं, यानी चुनाव से जुड़े जो भी आर्टिकल हैं, आप उसे भी कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। आप गूगल सर्च करके उसे मेंशन कीजिए, इसी बहाने आपका रिवीजन हो जाएगा, आपको याद हो जाएगा।
फ्रेंड्स, ये तो थे झारखंड के कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर एवं क्वेश्चन ऑफ द डे। इसके अलावा आपको बता दो फ्रेंड्स, सरकारें भी हमारे लिए लगातार कार्यरत हैं। वो अलग बात है कि कुछ फैसलों एवं नियमों से हमें नुकसान भी होता है, फिर भी जिस चीज़ पर हमारा कंट्रोल नहीं है उस बारे में सोचने से अच्छा है वर्तमान परिस्थिति में ढलना। तो फ्रेंड्स, सरकार के द्वारा बी एंड सी कैटेगरी के नौकरी हेतु अब एक एग्जाम सेट यानी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होगी, जो नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी एनआरए के द्वारा कंडक्ट कराई जाएगी। इसका पॉजिटिव एस्पेक्ट अगर देखें फ्रेंड्स तो यह है कि अब आपको बार-बार अलग-अलग एग्ज़ाम के लिए पैसे खर्च नहीं करने होंगे। साथ ही आपको जो लंबी-लंबी यात्राएं, उम, ट्रेनें में, अ, सीटें को, सीटों का ना मिलना और बहुत सी समस्याओं से जूझते हुए अलग-अलग जगह पे जाना होता है, रुकने की समस्या, बहुत सी समस्या, समस्याएँ थी, उन सब समस्या से आपको निजात मिलने वाला है। इसके अलावे आपका जो एग्ज़ाम होगा वह लोकल एरिया में ही होगा, तो ये इसका अलग ही फ़ायदा है। और आपको आपका जो स्कोर होगा यानी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट का स्कोर होगा वह तीन वर्ष के लिए मान्य होगा। हर वर्ष आप एग्ज़ाम में बैठ के अपना स्कोर सुधार सकते हैं। एक फ़ायदा यह भी है कि सिलेबस समान होगा, आपको अलग-अलग सिलेबस, अलग-अलग एग्ज़ाम के अलग-अलग सिलेबस का भी बड़ा नुकसान होता था। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इसके इम्प्लीमेंटेशन का इंतज़ार करेंगे, परंतु फ़िलहाल आपका एक ही काम होना चाहिए, वह है पूरी तन्मयता से, पूरी मेहनत से तैयारी करना। यानी जो भी एग्ज़ाम फ़िलहाल है आने वाले, इसे इसका इम्प्लीमेंटेशन में तो समय लगेगा, सेट का यानी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के इम्प्लीमेंटेशन में समय लगेगा। तो फिलहाल जो आपके एग्ज़ाम है उसके बारे में पढ़िए। फिर भी मुझे लगा कि आपको इन्फॉर्म कर देना चाहिए इस संदर्भ में, तो मैंने इस वीडियो में यह बातें डिस्कस कर ली फ्रेंड्स। तो चलिए, अच्छा, वीडियो समाप्त करने से पहले मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि यदि आपको हमारा यह पहल अच्छा लग रहा है तो हम हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो, और यदि आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो आप इसे अपने ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों तक शेयर कीजिए। काफ़ी मेहनत करके आपके लिए मैं ये वीडियो तैयार करता हूँ, तो आपका हमारे लिए अगर कुछ आप करना चाहते हैं तो आपको एक ही काम करना है, वह इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, फिर मिलूँगा मैं अर्ली मॉर्निंग, तब तक के लिए जय हिंद एंड जय भारत।